Hi friends, welcome to my channel. Friends, आज की वीडियो में हम angel one एप्लीकेशन में MTF ये फैसिलिटी क्या है, आप इसे किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके बारे में एक डिटेल जानकारी देने वाले हैं। तो अगर चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करना अभी से शुरू करो। Angel One में लॉगिन करने के बाद सबसे पहले मैं जाऊंगा वॉच लिस्ट के ऊपर और बजाज फिनसर्व स्टॉक बाय करने के लिए जाऊंगा। अब आप सोच रहे होंगे MTF फैसिलिटी बताने वाला था ये बंदा, ये स्टॉक क्यों बाय करने जा रहा है? तो बाय करने के टाइम पे ही तो MTF फैसिलिटी यूज़ करनी है। MTF का फुल फॉर्म क्या है? Margin trading facility. इसका मतलब ये होता है कि अगर आपके पास पैसे कम हैं और आपको ज़्यादा क्वांटिटी बाय करनी है तो आप MTF trading facility use कर सकते हो, जिससे आपको 4x तक का यहाँ पे स्टॉक बाय करने के लिए मौका मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे नंबर ऑफ शेयर्स मुझे बाय करने हैं 10, अभी मेरे अकाउंट में पैसे नहीं है, इसकी वजह से यहाँ फंड ऐड करने के लिए बोल रहा है। लेकिन अगर मैं ये बाय ऑन मार्जिन सिलेक्ट कर देता हूँ तो क्या होगा, तो मैं यहाँ पे पे कितने कर रहा हूँ वो आप देखो। अभी मैं ये सिलेक्ट नहीं करता हूँ तो मुझे कितने पे करने पड़ेंगे, पंद्रह हज़ार सात सौ तिरासी रुपये पे करने पड़ेंगे 10 स्टॉक के लिए बजाज फिनसर्व के। लेकिन ये बाय ऑन मार्जिन में अगर कर देता हूँ तो मैं क्या कर रहा हूँ, सिर्फ तीन हज़ार तीन सौ सैंतालीस रुपये में स्टॉक बाय कर रहा हूँ, वो भी डिलीवरी में। ये इंट्राडे की बात नहीं हो रही है, ये डिलीवरी की बाय हो, बात हो रही है। सिर्फ 21% पैसे में पे कर रहा हूँ और मेरे पूरे के पूरे स्टॉक बाय हो रहे हैं। पे लेटर ये ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना होता है, ये बाय डिफ़ॉल्ट आ जाता है। डिलीवरी में आप जाते हो तो यहाँ पे आप बाय ऑन मार्जिन करोगे तो 21% ही आप पैसे पे करोगे, यानी कि आपके स्टॉक जो है वो बहुत कम पैसे पे बाय हो जाएंगे। लेकिन इसके लिए आपको कुछ चीज़ें करनी पड़ती है। आपके ये जो शेयर्स है जो 10 बाय किए हैं वो आपको प्लीज करने पड़ते हैं। अब ये प्लेजिंग की प्रोसेस कैसी होती है, इसके लिए हम चलेंगे Angel One की वेबसाइट के ऊपर। तो ये आ गए हम Angel One की वेबसाइट के ऊपर। तो यहाँ पे आप ले सकते हैं trade now pay later with margin trading facility. अब ये क्या है, किस तरीके से है, ये तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन फिर एक बार बता देता हूँ। What is margin trading facility? Have you ever missed a good trading opportunity just because you were low fund? मतलब आपके पास फंड बहुत कम है तो आपने मार्जिन uh, मतलब ट्रेडिंग की अपॉर्चुनिटी मिस कर दी, तो आप मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटी यूज़ कर सकते हैं और 4x तक बाइंग पावर मिला मिल सकता है आपको। यानी कि इसका एग्जाम्पल हम देखेंगे, अगर आपके पास पच्चीस हज़ार रुपये अकाउंट के बैलेंस है, मतलब Angel One में आपके पास पच्चीस हज़ार रुपये है और आप एक लाख रुपए तक का ट्रेड इससे ले सकते हो, 4x तक का आप यहाँ पे बाइंग कर सकते हो, यानी कि एक लाख रुपए ज़्यादा आपको मिलेंगे अगर आप MTF फैसिलिटी यूज़ करते हो।
मिलेंगे ज़्यादा मतलब जो 21% आप पे कर रहे हो उसको ही फोर एक्स का बोला जाता है, यानी कि आप कम पैसे दे रहे हो और ज़्यादा यहाँ पे बाइंग हो रही है। जो एक्स्ट्रा पैसा है वो MTF फैसिलिटी के द्वारा आपको एंजल ब्रोकिंग दे रहा है, angel One दे रहा है। तो आप टोटल अमाउंट आपके पास कितना हो जाएगा, your enhance दस your you your enhance buying capacity is now one lakh twenty five thousand rupees. यानी कि आपके पास सिर्फ पहले पच्चीस हज़ार रुपये थे, लेकिन अब आपको एक लाख रुपए ज़्यादा मिल रहे हैं। फोर एक्स आपको बाइंग पावर दे रहा है क्योंकि आपने MTF फैसिलिटी यूज़ की है। तो मार्जिन Trading आपने यूज़ की है, लेकिन इसके लिए मैंने कहा कि आपको कुछ देना पड़ेगा। तो क्या देना है, इसके लिए नीचे जाना है। बाइंग कैसे करना है इसके बारे में तो हमने सारी चीज़ें देख ली, तो ये देखने की ज़रूरत नहीं है। pledge करना पड़ेगा। What is MTF pledge होता है, आपको जो स्टॉक आप बाय कर रहे हैं तो वो pledge रिक्वेस्ट आपको देनी होती है। इसका मतलब ये है कि आप जो स्टॉक बाय कर रहे हो वो आप गिरवी रख रहे हो Angel One के पास और उसके बिहाफ पे आप पैसे उठा रहे हो उनसे। तो कोई चीज़ फ्री में नहीं आती है। प्लीजिंग ऑर्डर का भी एक प्रोसेस होता है, वो प्रोसेस क्या है वो आपको यहाँ पे देखना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका टाइमिंग क्या है। This process must be completed by nine P M on the same day, यानी कि आज 9 नवंबर को अगर मैं स्टॉक बाय करता हूं बजाज फिनसर्व के MTF फैसिलिटी के थ्रू, तो नौ, रात 9 बजे से पहले मुझे ये MTF फैसिलिटी का प्लीजिंग ऑर्डर प्लेस करना पड़ेगा। अदरवाइज क्या हो जाएगा, in case you fail to do so your share will be squared off at T plus six days. मतलब ट्रेडिंग प्लस सिक्स डेज, सात दिन के बाद आपके शेयर जो है वो ऑटोमेटिकली सेल हो जाएंगे, प्रॉफिट में या लॉस में जो भी होगा वो, अगर आप pledge नहीं करते हो तो। तो 9 बजे के टाइमलाइन है, डेडलाइन है, सेम डे जिस दिन आप बाय करोगे उस दिन रात 9 बजे से पहले आपको ये सारी चीज़ें करनी है। कैसे करनी है ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। सबसे पहले तो आप once your MTF request is approve, check your email. जो भी ईमेल आप करोगे उसको आपको चेक करना है, आपका ईमेल या एसएमएस चेक करना है कि रिक्वेस्ट आपने जो भेजी है, प्लीजिंग की रिक्वेस्ट भेजनी पड़ती है, वो अप्रूव हुई है या नहीं हुई है, ये आपको चेक करना है। दूसरा आपको क्या करना है, सीडीएसएल के यहाँ पे लिंक पे जाना है, click the CDSL link in the email. जो आपको ईमेल आएगा उसके ऊपर एक सीडीएसएल की लिंक होगी, उस लिंक को आपको ओपन करना है और सीडीएसएल की वेबसाइट पे जाना है। वेबसाइट पे जाने के बाद आपके पैन डिटेल और डीमैट अकाउंट के डिटेल्स वहाँ पे एंटर करने हैं, उसके बाद ही आगे की प्रोसेस होगी। तो पैन नंबर और डीमैट अकाउंट डिटेल्स, जो भी डीमैट अकाउंट नंबर है आपका वो आपके पास होना चाहिए। उसके बाद चौथा स्टेप है स्टॉक आप कौन से pledge करना चाहते हैं। जो स्टॉक आपने बाय किया है पे लेटर में, जो हमने MTF फैसिलिटीज़ में दिखाए थे, वो स्टॉक आपको सिलेक्ट करने हैं। हमारे केस में यहाँ पे बजाज फिनसर्व अगर हम बाय करते हैं तो बजाज फिनसर्व हम सिलेक्ट कर देते हैं, तो बजाज फिनसर्व सिलेक्ट करना है। पांचवी स्टेप है ओटीपी जनरेट हो जाएगा। वो ओटीपी जनरेट होने के बाद आपको ओटीपी एंटर करना है और ऑथोराइजेशन प्रोसेस कंप्लीट करनी है।
अब 9 बजे से पहले ये सारी चीज़ें आपको कर देनी है। ईमेल आएगा, ईमेल के ऊपर ये जो छः स्टेप बताए, बताए मैंने, वो छः स्टेप आपको करने हैं और उसके बाद ही आपका प्लीज जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटी, ये नाम बहुत फैंसी लग रहा है, M T F, M D H जैसा MTF काफ़ी फैंसी लग रहा है और अच्छा भी दिख रहा है, लेकिन इसके लिए ये जो सारा तामझाम और ये जो सारी प्रोसेस है वो आपको करनी पड़ेगी और उसके बाद ही आपको वो स्टॉक में लंबे समय तक रहने का मौका मिलेगा। अब जब तक आपको प्रॉफिट नहीं होता, जब तक आप स्टॉक को फिर अनप्लीज नहीं करते, अनप्लीज का रिक्वेस्ट नहीं भेजते, तब तक आप उस स्टॉक में रह सकते हो। जिस वक्त आपको लगा कि मुझे प्रॉफिट बुक करना है, उस वक्त आपको सबसे पहली चीज करनी है स्टॉक को अनप्लीज करना है और उसके बाद बेच देना है। आपके पैसे खाली हो जाएंगे, प्रॉफिट बुक हो जाएगा। जो भी MTF का इंटरेस्ट है वो आपको वहां पे पे करना पड़ेगा। अब कितना इंटरेस्ट है, क्या है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे हमने आ, मतलब नहीं दी है, लेकिन डूज एंड डोंट्स आपको देखने हैं। कितना इंटरेस्ट है वो, वो भी हम देखेंगे, ये भी यहाँ पे आपको देखना है। तो डूज क्या है, remember to pledge your share purchase under MTF within stipulated timeline before nine P M of the same day, जो मैंने बताया। उसके बाद trade wisely, opt for MTF after doing your homework and ensuring the trade is right for you. ये तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, एनालिसिस के बाद ही सारी चीज़ें करना। कोई भी स्टॉक को अगर बाय करना है तो एनालिसिस के बगैर बाय मत करना। मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, मैं एजुकेशन पर्पस ये सारा सिखा रहा हूँ आपको कि MTF कैसे यूज़ करना है। तो अगर आपका स्टॉक अच्छा नहीं वर्कआउट करने वाला तो बेवजह आप पैसे क्यों एक्स्ट्रा उनसे लोगे और इंटरेस्ट भरोगे। तो आपको अगर कंफर्म है, श्योरिटी है कि ये स्टॉक ऊपर जाएगा ही जाएगा, अच्छा खासा प्रॉफिट करेगा ही करेगा, तो ही ये सारी चीज़ें करना। अब डोंट्स में क्या चीज़ें आती हैं, don't ignore the margin shortfall. In case of margin shortfall the shares will be square off four trading days after shortfall has occur. अब शॉर्टफॉल क्या है, आपने 21% पे किए हैं, राइट, मतलब तीन हज़ार रुपये हमने पे किए। अभी बजाज फिनसर्व का एग्जाम्पल हमने देखा। अगर स्टॉक बहुत ज़्यादा गिर जाता है और मार्जिन शॉर्टफॉल आता है, यानी कि आपके पास पैसे ही नहीं है, जितने आपने भरे हैं वो सारे वहाँ पे माइनस दिखाई दे रहे हैं, तो मार्जिन शॉर्टफॉल की वजह से लॉस में आपका स्टॉक स्क्वायर ऑफ हो जाएगा। तो आपके अकाउंट में पैसे होने चाहिए। तो मार्जिन शॉर्टफॉल ना आए, एकदम से 10% स्टॉक गिर गया, 12% स्टॉक गिर गया, तो आपको दिक्कत आ सकती है। तो उसके लिए प्रिपेयर रहना है। और उसके बाद सिंपल है, don't forget MTF is a kind of loan. जैसे मैंने कहा कि आप Angel One से बोरो कर रहे हो पैसे, तो किसी से भी आप पैसे बोरो करते हो तो उसका इंटरेस्ट पे करना होता है, क्योंकि वो लोन होता है। अब वो लोन इंटरेस्ट रेट कितना है, zero point zero four point four nine percent per day.
यानी कि अगर आप साल का देखोगे तो 18% का एनुअली आपको यहाँ पे इंटरेस्ट पे करना पड़ता है अगर आप एक साल के लिए वो स्टॉक होल्ड करते हो तो। अगर आप सिर्फ पाँच दिन के लिए वो स्टॉक होल्ड करते हो और पाँच दिन में आपका टारगेट कंप्लीट हो जाता है तो हर दिन आपको 0.049% के हिसाब से इंटरेस्ट लगेगा। अब यहाँ पे मैं जो बात बता रहा हूँ वो कमेंट में लोग पूछ सकते हैं, इसलिए मैं पहले ही बता रहा हूँ। ये जो charges है ये डेली वाइज आपके अकाउंट से कट नहीं होंगे। जितना प्रॉफिट आपको होगा, जितने दिन भी आप ट्रेड होल्ड करते हो, वो टोटल जो प्रॉफिट होगा उस टोटल प्रॉफिट में से जो दिन होंगे वो काउंट होंगे और उतना इंटरेस्ट आपके प्रॉफिट में से कट हो जाएगा अगर प्रॉफिट होता है तो। अगर लॉस होता है तो मार्जिन शॉर्टफॉल आ सकता है, और अगर आप लॉस में बेचना चाहते हैं तो एक्स्ट्रा पैसे आपको वहां पे देने पड़ेंगे। जैसे ब्रोकरेज हम एक्स्ट्रा देते हैं वैसे ये इंटरेस्ट का पैसा आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, या फिर जो आपका कैपिटल है उसमें से वो सारी चीज़ें कट हो जाएंगी और बचा हुआ कैपिटल आपको मिल जाएगा। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है MTF की। जो इंटरेस्ट होता है वो डेली के हिसाब से आपको 0.049% लगता है, जो भी आपकी ट्रेडेड वैल्यू होगी। आपने एक लाख रुपए का उनसे लोन लिया है तो वो एक लाख रुपए के ऊपर 0.049% का इंटरेस्ट आपको डेली हिसाब से लगेगा। आपने पचास हज़ार को लोन उठाया है तो उसके ऊपर आपको लगेगा, लेकिन ये डेली बेसिस पे कट नहीं होता आपके अकाउंट से। जब आप पोजीशन एग्जिट करते हो तो जो भी प्रॉफिट होगा उसमें से कट होके आपको बचा हुआ प्रॉफिट मिलेगा, या जो भी लॉस होगा तो लॉस में ऐड होके जो भी कैपिटल आपका बचा है वो आपको मिल जाएगा। तो ये सबसे बड़ा कंफ्यूजिंग चीज़ है लोगों के लिए कि कैसे कट होगा, तो वो मैंने आपको बता दिया है। तो ये है पूरा MTF, MDH नहीं MTF, MDH वाले अलग है। तो ये है MTF facility Angel One application में। I hope आपको पूरा वीडियो और MTF के बारे में डिटेल जानकारी मिल गई होगी। अगर अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना।